कि ओके सो हेगाइज वाट अब एबरीबाडी प्रॉन अब गेमर इस अगेन बैक टीट गेन अथ न्यू वीडियो ओकिस आज किस वीडियो में मैं आप लोगों बात करने वाला हूं बेसिकली एक ऐसे टॉपिक के उपर जो कि आप लोगों को बहुत ही मजा आने वाला है सुन तो यह बेसिकली मैं आप लोगों को बता दो क्लास ओप क्लैन में जो हमारे पास बिल्डर बेस है उसमें अगर कुछ चीजे हम सुपर सेल कुछ चीज कुछ चीजे सुपर सेल हम लोगों को दे दे ठीक है तो यह बहुत ही बढ़िया होगा तो आज मैं आप लोगों को बता यह लेकिन सुपरसल नहीं दे रहा तो वो लकान जी नमबर वान जो चीज वह है हमारे पास जो यहां पर सिंगल प्लियर रहता है ना जो मैन बेस में हमारे पास सिंगल प्लियर रहता है वह अगर सूपर और च्ञास और मैं बील्टर बैस में देंदे गैस अगर बिटर बेस में देदे तो यह बहुती मज़ा आ जाएगा क्योंकि आप लोग तो जानते होकी सिंगल प्लियर में बहुत ज़ादा लूट पाया जाता था पहले जब यह कंप्लिट नहीं हुआ था तब यहां पर लूट आप लोग कलक्ट कर सकते थे लेकिन बिल्डर बेस में ऐसा कुछ भी फॉर्मूला नहीं है ठीक है तो बिल्डर बेस में अगर यह ऐसा कुछ दे दे सिंगल प्लियर तो बहुत मज़ायगा तो यार अब जो नेक्स्ट जो हमारे पास चीज यह वह है तो यार नेक्स्ट जो हमारे पास चीज़ है वह हो है obstacles obstacles means मैं आप लोगों बताओ दू अगर आपको नहीं पता कि obstacles क्या होता है obstacles means जो हमारे पास जो occasion आता है ना वो occasion में आप लोग जानते हो कि जब 5th anniversary हुआ था तब केक दिया था ठीक है तो जब Christmas आया था तब Christmas tree दिया था तो basically के लिए ऐसे करके जो obstacle है यह सब obstacle जो है इसको बिल्डर बेस में अगर देगा तो यह बहुत बढ़िया लगेगा मैं यह क्यों कह रहा हूं बहुत बड़ा लगे क्यूंकि आप लोग एक बात notice किया हूं की बिल्डर जो हमारे पास main village है मतलब main base है उसमें जो obstacle देता है उसको रिमूब करने के बाद कुछ ना कुछ हम लोगों को points मिलता है वगरा वगरा coins, gems वगरा वगरा कुछ ना कुछ तो कुछ मिलता है तो ऐसे ही अगर बिल्डर बेस में भी दे दे तो हम लोगों का फाइदा होगा तो इसलिए मैं बोल रहा हूं कि बिल्ड supercell को इस चीज़ को include करना चाहिए अब जो next है उसका नाम है तो यह बेसिकली जो next चीज़ है वह वर ठीक है आप लोग सई सुना वर काई वार को देना बहुत जरूरी है क्योंकि आप लोग जानते वह रसे कितना ज़्यादा लूट हम लोगों को मिलता एक इतना ज़्यादा हम लोगों को जो coin वगरा, coin है ठीक है, elixir है, वो सब बहुत ज़ादा मिलता है war से हम लोगों को, तो यह war को देना बहुती ज़ादा ज़रूरी है, यह जो हमारे पास builder base है ठीक है इस builder base में हम लोगों को war देना बहुती ज़्यादा जरूरी है क्योंकि आप लोग जानते हों कि मैंने बता दिये कि आप लोगों को पता ही कि war से बहुती ज़्यादा हम लोगों को experience मिलता है और हम लोगों को जो loot मिलता है वो भी बहुत ज़्यादा है तो इसलिए war का builder base में बहुती ज़्यादा है तो अब गाइस मैं आप लोगों को बता दूँ कि मैं चाहता हूं कि मैं अपने लिए मतलब आप सभी के लिए मतलब एक group में ठीक है एक group में मतलब मैं clan खोलना चाहता हूं तो को वो clan में सिरिफ और सिरिफ मेरे जो भाई लोग है यूटूबर है ठीक है उन लोगों को मैं घुसाना चाहता हूं ठीक है तो मैं एक clan खोलना चाहता हूं तो वो clan का नाम में रखूंगा gamers army गेम आर्मी बगरा कुछ भी एक रख दूँगा तो अगर आपको अच्छा लगा कोई भी नाम मुझे नीचे comment में suggest करिए कि ये नाम अपने clan में बहुती fit रहेगा और बहुती बढ़िया रहेगा और आप लोग मुझे suggest कर सकते हो कि कौन सा नाम रखूं मैं clan जो मैं ना चाहते हो कि नहीं तो ज्यादा से ज्यादा कम से कम अगर 20 लोगों ना भी मुझे बता दिया कि हां मैं घुजना चाहता हूं मैं तो मैं नेक्स्ट जो वीडियो होगा उसमें मैं आप लोगों को information दे दूँगा कि मेरा ये clan है और मैं आप लोगों को tag भी दे दूँगा ओके तो हम लोग साथ में आएंगे और मिलके ग्रो करेंगे ओके तो आजाना मेरे क्लैन में और साथ में वार वागर खेलेंगे और एक चीज़ याद रखना कि आप एक्टीप लियर होना चाहिए ठीक है यार एक्टीप लियर ना होने से भी कोई फाइदा नहीं ठीक है तेरे के कवड़े से में रोज लेगा दर होनों मैं मुलता हुआ अपसे गोर गले नियों बड़े में थैंक यू सो मच एंड गुड़ बाई प्रोहेत अबे छद में क्या है बे अबे छद में बंदय दे भाग अबे इनके लिए कुछ अच्छा लगा देर भाग जल्दी भाग ट्रिपी हैं आखें तेरी घुगराले वाल है चरता जरसे सब उसके बापू का मुले और तो कमर टकड के खीचे है दे या फिरू के नीचे मेरे रहने तो जमीने ना दे मीने ना दे